बॉलीवुड के वर्सेटाइल अभिनेता अनिल कपूर, जो कि इन दिनों अपनी series the night manager season two को लेकर खबरों में बने हुए हैं। इस बीच अनिल ने बॉलीवुड में लगातार हो रही फ्लॉप फिल्मों और फिल्म इंडस्ट्री के बंद होने पर एक बड़ा बयान दिया है। अनिल का मानना है कि कितनी भी फिल्में फ्लॉप हो जाएं, लेकिन बॉलीवुड कभी बंद नहीं होने वाला है। अनिल कपूर ने हाल ही में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बॉलीवुड के भविष्य को लेकर अपने विचार साझा किए हैं। अनिल ने बातचीत में कहा कि
बिकॉज इतने सालों से काम कर रहा हूँ और मेरे पिताजी भी इस फिल्म इंडस्ट्री में तो कम से कम साठ साल हो गए कि मुझे जब से इस फिल्म इंडस्ट्री के बारे में बातचीत और फिल्में और एक्टर्स और डायरेक्टर्स और चलना ना चलना, ये सिलसिला तो चलता है, काफ़ी सालों से चल रहा है। तो कभी एक पैच आता है जब दो साल के लिए ऐसी फिल्में नहीं चलती हैं, फिर लोग बोलते हैं कि इंडस्ट्री बंद हो रही है, ये प्रॉब्लम हो रहा है। ये कम से कम मैं ही अपने करियर में पाँच छः बार देख चुका हूँ और ऐसा कभी होता नहीं है, ना होगा। ये जैसे हर इंसान के लाइफ में होता है उतार चढ़ाव, बिजनेस में भी होता है उतार चढ़ाव, और कभी उतार होगा कभी चढ़ाव होगा।
पिछले दो सालों में फ्लॉप हुई बॉलीवुड की कई फिल्मों पर अनिल कपूर ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि
तो मैं इसको पॉजिटिवली लेता हूँ कि क्योंकि इस कोविड के वक्त में मुझे लगता है लोगों ने समझने की कोशिश की है कि और मेहनत करें और अच्छी फिल्में बनाएं और आने वाली फिल्में देखना बहुत बढ़िया होंगी और अच्छी होंगी, क्योंकि आदमी हर ज़्यादा सीखता है। You know जब ऐसी ऐसे सिचुएशन होती है तो ज़्यादा सीखता है और जो नहीं सीखेगा वो फिर he has to pay a price. But I think people who are sincere and honest with their work and who know their job, who know their craft, उनके लिए बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं है। उनको काम मिलता ही रहेगा और फिल्में चलती रहेंगी और जब अच्छी फिल्म देंगे तो ऑडियंस आएगी और फिल्म देखेगी और आपने देखा और आप देखते रहेंगे।
फॉर मोर वीडियोस सब्सक्राइब Lehren.